हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study test today में आपका स्वागत है। और आज पढ़ेंगे Physics. Physics में पढ़ेंगे चुम्बकत्व। चुम्बकत्व से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं सबको हम इंक्लूड किए हैं, इसका बेसिक भी समझेंगे और जितने भी क्वेश्चन बनेंगे सब EXAM LEVEL का क्वेश्चन है। और आप test लगाएंगे तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो सबसे पहले समझेंगे चुम्बकत्व। तो चुम्बकत्व होता क्या है इसके बारे में समझेंगे। तो चुम्बक चुम्बकत्व जो होता है कुछ पदार्थों को कृत्रिम विधियों द्वारा बनाया जाता है, जैसे लोहा, इस्पात, कोबाल्ट। और मान लीजिए कोई चुंबक है, ये हमारा चुंबक हो गया। तो चुंबक जो होता है लोहे को अपनी ओर जब आकर्षित करता है तो इसी को हम चुम्बकत्व बोलते हैं। और चुंबक की एक खासियत होती है, इसको सिराओं पे जो सिरा होते हैं सबसे ज़्यादा चुंबकत्व वहीं पे होता है, और जो मीट पॉइंट होता है वहाँ पे चुंबकत्व बहुत नाम मात्र होता है। और मान लीजिए कि क्षैतिज तल से अगर चुंबक को हम लटका रहे हैं तो इसका जो ध्रुव होता है वो हमेशा उत्तरी ध्रुव उत्तर की ओर होगा और एक दक्षिण की होगा। तो इसी को हम बोलते हैं उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव बोलते हैं इसी को हम लोग। और चुंबक देखिए दो प्रकार के होते हैं। चुंबक जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक अस्थायी चुंबक होता है, एक अस्थायी चुंबक होता है। तो अस्थायी चुंबक जो होता है वो नर्म लोहा का बनाया जाता है, जैसे विद्युत घंटी जो घरों में प्रयोग किया जाता है, ट्रांसफार्मर क्रोड जो ट्रांसफार्मर में प्रयोग किया जाता है, एक डायनामो होता है जो यांत्रिक ऊर्जा को जो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है वही। तो ये सब नर्म लोहा का बनाए जाते हैं। और अस्थायी चुंबक ये इस्पात का बनाया जाता है, जैसे लाउड स्पीकर जो हम लोग बोल रहे हैं, दिक्सूचक एक दिक्सूचक होता है, गैल्वेनोमीटर होता है। मतलब इसका एग्जाम्पल ज़रूर एग्जाम में पूछ लेगा। और ज़्यादा से ज़्यादातर इसका जो को आ, प्रश्न बनते हैं वो एग्जाम्पल से ही बनते हैं। और दूसरा देखेंगे चुंबकीय पदार्थ के प्रकार। तो मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, जैसे अनुचुंबकीय हो गया, लौह चुंबकीय हो गया और प्रतिचुंबकीय तीसरा हो गया। तो जो अनुचुंबकीय होते हैं, जैसे इस, इसका एग्जाम्पल जो होता है प्लेटिनम होता है, क्रोमियम होता है, सोडियम होता है, पोटेशियम, ऑक्सीजन, एल्युमिनियम, ये सब अनुचुंबकीय पदार्थ हैं। और लौह चुंबकीय लोहा, कोबाल्ट, निकिल, ये सब लौह चुंबकीय पदार्थ हैं। और प्रतिचुंबकीय जैसे सोना, चांदी, तांबा, सीसा, हवा, एंटीमनी, हाइड्रोजन, ये सब प्रतिचुंबकीय। जैसे इसका क्वेश्चन यहीं से बनता है, इसका जो एग्जाम्पल होते हैं यही पूछ पूछेगा कि कौन सा अनुचुंबकीय पदार्थ है, कौन लौह चुंबकीय पदार्थ है, कौन लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है, जैसे ऐसा ही क्वेश्चन बनता है। तो फ्रेंड्स इसको अच्छे से देख लीजिएगा आप लोग। और आगे हम देखेंगे चुंबकीय तीव्रता। तो चुंबकीय तीव्रता एक सदिश राशि होती है और इसका मात्रक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका मात्रक होता है न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर रहेगा दोस्तों। और एक एसआई मात्रक टेस्ला होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जरूर एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछ देता है। और एक चुंबकीय फ्लक्स होता है, उसका मात्रक वेबर होता है। तो हम चलते हैं test लगाने, test जरूर लगाइएगा आप लोग। और हमारा पहला क्वेश्चन है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है। कम से कम दो तीन सेकंड मिलेंगे आपको आंसर देने के लिए, तो आंसर देने का प्रयास जरूर कीजिएगा, क्योंकि आंसर देंगे तभी अच्छा होगा। क्योंकि जो अच्छे क्वेश्चन होंगे वो क्वेश्चन करोगे तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। सिंपल क्वेश्चन तो सब कर ले जाते हैं। तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक जो होता है वो टेस्ला होता है। और इसका अन्य भी मात्रक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर और न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर और एक वेबर होता है। और जो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है वो वेबर होता है। और गॉस चुंबकीय क्षेत्र में बदला जा सकता है, भी सही हो सकता है। हर्ट्ज जो होता है आवृत्ति का मात्रक होता है। तो ये सभी को ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग। और हमारा अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन यहाँ पे लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है? लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है। तो जो लोहा होता है वो लौह चुंबकीय पदार्थ होता है, निकिल भी होता है, कोबाल्ट भी होता है, तांबा, तांबा लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं होता, यह प्रतिचुंबकीय पदार्थ होता है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो इसका स्ट्रक्चर एक बार और देख लीजिए। प्रतिचुंबकीय पदार्थ जस्ता, तांबा, चांदी, सोना, हीरा, नमक, जल, ये सब प्रतिचुंबकीय पदार्थ के एग्जाम्पल हैं। अनुचुंबकीय पदार्थ sodium, oxygen, aluminium, platinum, chromium, ये सब अनुचुंबकीय पदार्थ के एग्जाम्पल हैं। और लौह चुंबकीय पदार्थ लोहा, निकिल, कोबाल्ट, इस्पात, ये सब लौह चुंबकीय पदार्थ के एग्जाम्पल हैं। इसको आप लोग समझ लीजिएगा अच्छे से। और हमारा अगला क्वेश्चन, अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं। तो नर्म लोहे का बनाए जाते हैं, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और जो अस्थायी चुंबक होते हैं वो इस्पात का बनाया जाता है। और हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी चुंबकीय किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे अधिक कहाँ होती है?
तो पहले सबसे बताया गया था कि सबसे ज़्यादा चुंबक जो होता है सिराओं पे होता है, दोनों किनारों पर, और जो चुंबकत्व तो मध्य में जो होता है वो बहुत नाम मात्र होता है। तो ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा, दोनों किनारों पर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन, किसी चुंबकीय की आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होती है? सब जो चुंबक अभी ऊपर बताया गया था, तो सबसे जो कम होता है वो मिड पॉइंट होता है, जो मध्य में, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन, किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकीय किया जा सकता है, मतलब उसका चुंबक खत्म किया जा सकता है। हथौड़े से पीट कर, ये भी सही है। गर्म कर, ये भी सही है। मतलब ऊपर दोनों ऑप्शन सही हैं। चुंबक जो होता है अचुंबकीय, जैसे बीच चुंबकीय पदार्थ किया जा सकता है, मतलब उसका चुंबक खत्म किया जा सकता है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन, विद्युत धारा का चुंबकीय पदार्थ प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया था, मतलब कौन से वैज्ञानिक सबसे पहले किए थे? तो ओरेस्टेड द्वारा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करना तो एकदम भूलिएगा मत। और हमारा अगला क्वेश्चन, निम्न में से विद्युत अचुंबकीय है? तो निकिल होता है जो विद्युत चुंबकीय पदार्थ होता है, कोबाल्ट भी विद्युत चुंबकीय पदार्थ होता है, तांबा तांबा विद्युत अचुंबकीय पदार्थ होता है। तो ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? तो इसका आंसर देने का प्रयास जरूर कीजिए। तो ऑक्सीजन हो जाएगा, ये अनुचुंबकीय पदार्थ है, ऊपर बताया गया। और ये लौह चुंबकीय होता है, लौह। और हमारा अगला क्वेश्चन है, ध्रुवों पर नमन कोण का मान कितना होता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो यह 90 डिग्री हो जाएगा। और विषुवत रेखा पे जो होता है वो 0 डिग्री का नमन कोण बनता है वहाँ पे। और हमारा अगला क्वेश्चन, चुंबकीय सुई किस तरफ तरफ हो जाएगा यहाँ पे संकेत करती है?
तो यह उत्तर ओर, उत्तर ओर हो जाएगा और दक्षिण ओर होता है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा हमारा। और हमारा अगला क्वेश्चन, विद्युत मोटर किस सिद्धांत के अनुसार कार्य करता है? जो विद्युत मोटर होता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में जो कन्वर्ट करता है, तो फैराडे के नियम पे हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जो विद्युत मोटर होता है वो फैराडे के नियम के सिद्धांत पे कार्य करता है। और हमारा अगला क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर के कोण बनाने के लिए निम्न में से कौन सा अधिक उपयुक्त है? तो नर्म लोहा हो जाएगा, बताया गया था आपको, ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। और हमारा अगला क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत आधारित है, मतलब कौन से सिद्धांत पे कार्य करता है वो? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है, हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और हमारा अगला क्वेश्चन, विषुवत रेखा पर नमन कोण का मान होता है, अभी ऊपर बताया गया था। तो जो विषुवत रेखा पे होते हैं वो zero degree Celsius, zero degree का कोण बनता है। और हमारा अगला क्वेश्चन, पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक है, इसका चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में विस्तृत होता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नहीं तो देख लीजिए ऑप्शन। तो जो हमारा होता है दक्षिण से उत्तर होता है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और हमारा अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा धातु चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता है? मतलब चुंबक किसको नहीं अपने तरफ आकर्षित करता है? तो लोहा को तो करता है आकर्षित, निकिल को भी, कोबाल्ट को भी, एल्युमिनियम, एल्युमिनियम को आकर्षित नहीं करता है, तो ऑप्शन हमारा डी सही हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन बम आधारित है।
तो नाभिकीय संलयन पे हो जाएगा हाइड्रोजन बम। यह परमाणु बम से एक हजार गुना शक्तिशाली होता है, एक हजार गुना। और जो इसका आविष्कार आविष्कारक किए थे, जो आविष्कार किए थे कौन से वैज्ञानिक थे? एडवर्ड टेलर ने किए थे, उन्नीस सौ बावन में किए थे हाइड्रोजन बम का आविष्कार। आज जो नाभिकीय विखंडन होता है वो परमाणु बम पर आधारित होता है। और हमारा अगला क्वेश्चन, परमाणु बम आधारित है तो नाभिकीय विखंडन पर अभी बताया गया था ऊपर। और जो इसका आविष्कार है, जो वैज्ञानिक आविष्कार किए थे ओपेनहाइमर किए थे उन्नीस सौ पैंतालीस में। और प्लीज़ जो सब जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें। और हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।